नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है class 7 की साइंस का chapter 18 waste water story. Waste water का मतलब वह पानी जो गंदा हो गया है, वह पानी जो अब इस्तेमाल के लायक नहीं बचा, पानी जो वेस्ट हो गया है। तो वेस्ट वाटर के साथ क्या कुछ होता है, वेस्ट वाटर की ये स्टोरी है, वेस्ट वाटर की कहानी है कि पानी जब गंदा होकर नालियों में बहता है तो उसके साथ आगे चलकर क्या कुछ होता है, कैसे हम पानी को कम गंदा कर सकते हैं और गंदा पानी वापस से किस तरह साफ़ होता है, कैसे हम वेस्ट वाटर को वापस से यूज़ कर सकते हैं, इस वेस्ट वाटर से क्या कुछ नुकसान है हमें, इन्वायरमेंट को क्या नुकसान है, किस तरह की बीमारियाँ पैदा हो सकती हैं इस वेस्ट वाटर में, हम कैसे उनसे बच सकते हैं और कैसे हम पानी को कम से कम गंदा कर सकते हैं, क्या कुछ हैबिट्स हम डेवलप कर सकते हैं ताकि पानी कम से कम गंदा हो, पानी कम से कम वेस्ट हो। तो इन्हीं कुछ चीज़ों के बारे में है ये चैप्टर। आइए इसे शुरू करते हैं। All of us use water in our homes and make it dirty. हम सभी अपने घरों में पानी का इस्तेमाल करते हैं और इसे गंदा करते हैं। डर्टी, आर यू सरप्राइज्ड? गंदा करते हैं ये सुनकर क्या आप सरप्राइज्ड रह गए? Rich in lather mixed with oil, black brown water that goes down the drains from sinks, showers, toilets, laundries is dirty. तो पानी जो नालियों में बहता है, जिसमें साबुन का झाग मिला होता है, साबुन का झाग पानी में कहाँ से मिलेगा? जब हम पानी से कपड़े धोते हैं और उसमें डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते हैं तो डिटर्जेंट से जो भी झाग पैदा होता है कपड़े धो लेने के बाद, वो पानी के साथ बहा दिया जाता है, तो पानी में वहाँ से झाग मिक्स हो गया। जब हम जनरली नहाते हैं तो साबुन का इस्तेमाल करते हैं, तो साबुन का झाग भी इस पानी में मिलकर बह जाता है। इसके अलावे और क्या गंदगी मिलती है पानी में? तो अगला एग्जाम्पल है मिक्स्ड विथ ऑयल। पानी में जो ऑयल है वो कब मिलेगा? तो किचन में जब हम बर्तन साफ़ करते हैं तो वहाँ से वाटर में ऑयल मिक्स होकर नालियों में ड्रेन्स के थ्रू बह जाता है। तो ये जो ब्लैक ब्राउन वाटर है, जो काले और भूरे रंग का गंदा पानी है जो नालियों में बहता है, कहाँ कहाँ से बहता है? तो सिंक्स से बहता है जहाँ हम बर्तन धोते हैं, शावर्स से बहता है जहाँ पे हम नहाते हैं, टॉयलेट से बहता है जहाँ पे हम हल्का होते हैं, लॉन्ड्रीज से बहता है जहाँ हम कपड़े धोते हैं। तो इन जो सारे प्लेसेस है जहाँ से गंदा पानी, जो काले भूरे रंग का गंदा पानी नालियों में बहता है, वो डर्टी होता है, गंदा होता है, और इसी गंदे पानी को वेस्ट वाटर कहते हैं। It is called waste water. ये पानी अब इस्तेमाल के लायक नहीं रहा, इसे हम किसी और दूसरे काम में बिना साफ किए डायरेक्टली यूज़ नहीं कर पाएंगे, इसीलिए इसे वेस्ट वाटर कह रहे हैं। This used water should not be wasted. अब आगे कहा जा रहा है कि ये जो गंदा पानी है इसे वेस्ट नहीं करना चाहिए हमें। ये जो वेस्ट वाटर है इसे ऐसे ही नहीं बहा देना चाहिए, इसे हम दोबारे से इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसे हम साफ करके किसी दूसरे काम में लगा सकते हैं, पौधों को पानी देने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कुछ और इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं। We must clean it up by removing pollutants. अब ये पॉल्यूटेंट्स क्या हैं? तो जो भी चीज़ें मिलके पानी को गंदा कर रही हैं, जैसे कि पानी में ऑयल मिलके पानी को गंदा कर रहा है, पानी में साबुन का झाग मिलके पानी को गंदा कर रहा है, और भी इस तरह के जो भी पॉल्यूटेंट्स हैं, जो गंदगी फैलाने वाली चीज़ें हैं, जो पानी के साथ मिलकर पानी को गंदा बना रही हैं, अगर उन पॉल्यूटेंट्स को, उस गंदगी को अगर पानी से बाहर निकाल लिया जाए तो पानी हमारा पूरी तरह से साफ़ हो जाएगा। तो हमें पानी को इन गंदगी से फ्री करके, पानी से इन गंदगियों को निकाल के पानी को वापस से साफ़ करना चाहिए। Have you ever thought where the waste water goes and what happens to it? क्या आपने कभी सोचा है कि नालियों में जो पानी बहा दिया जाता है वो आखिर जाता कहाँ है और उसके साथ होता क्या है? तो इस पूरे चैप्टर में हम यही जानेंगे कि नालियों में जो गंदा पानी बहता है उसकी पूरी स्टोरी क्या है, वो कैसे ट्रैवल करता है, क्या कुछ होता है उसके साथ और क्या कुछ मेजर्स हमें लेने चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं हम अपना पहला section, water our lifeline. Water हमारा लाइफ लाइन है, मतलब हमें जीवन देने वाला है। केबीसी में लाइफ लाइन होता है ना, कि आपको तीन लाइफ लाइन मिले हैं, आप इसका यूज़ करके अपना आंसर फाइंड आउट कर लो, है ना। और लाइफ लाइन जब ख़त्म हो जाएगा तब हमें सीट छोड़कर जाना पड़ता है। तो उसी तरह है कि वाटर अगर हमारे पास नहीं होगा तो हमारा जीवन समाप्त हो जाएगा। हमारे जीवन को जारी रखने के लिए ये वाटर ज़रूरी है। वाटर हमारा लाइफ लाइन है। Clean water is a basic need of human being. जो साफ पानी है वो हर ह्यूमन बीइंग को चाहिए। एक बेसिक, एक बहुत बुनियादी ज़रूरत है हर आदमी के लिए साफ पानी। Let us make a mind map of the many usage of clean water. Mind map क्या होता है? माइंड मैप ये एक ऐसी पिक्चर आप देखिए जहाँ पे सेंटर में एक इस तरह से गोला बनाते हैं और इसमें लिखते हैं कि किस चीज़ के बारे में हम माइंड मैप बनाना चाहते हैं। एक तरह का मैप है माइंड मैप, ऐसे गोला बना बना कर माइंड मैप हम बनाते हैं। तो जिस चीज़ के बारे में हमें माइंड मैप बनाना है उसको यहाँ इस तरह सेंटर में लिखते हैं और फिर इस तरह से और भी ऐसे छोटे-छोटे गोले यहाँ से निकालते हैं और इसके बारे में जो हमें लिखना होता है हम इन निकले हुए छोटे-छोटे गोलों में लिखते हैं। तो ये बेसिकली एक माइंड मैप का स्ट्रक्चर है। तो माइंड मैप कुछ भी नहीं है, बस सोचने का लिखने का एक तरीका है और उसे हम इस तरह से बनाते हैं। अभी हम देखेंगे कि कैसे बनाया है इन्होंने। तो यहाँ कह रहे हैं कि let's make a mind map, एक माइंड मैप बनाएंगे of the many usage of clean water, कि साफ पानी जो है उसका कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, क्या क्या यूज़ है उसका, इसके बारे में हमें एक माइंड मैप बनाना है। तो माइंड मैप कैसे बनाएंगे? सेंटर में पहले लिखेंगे कि किस चीज़ के बारे में हमें माइंड मैप बनाना है। तो हमें माइंड मैप बनाना है कि साफ पानी को हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। Clean water put to use, put to use मतलब कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, कहाँ कहाँ यूज़ में लगाया जाता है, है ना। साफ पानी कहाँ कहाँ यूज़ में लगाया जाता है। तो साफ पानी का हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे एक इन्होंने दे रखा था कि साफ पानी को हम पीते हैं, ड्रिंकिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये तो एक यूज़ हुआ जो बड़ा प्रोमिनेंट यूज़ है, हर किसी को पानी की ज़रूरत होती है, सारे जो ह्यूमन बींग्स है सब पानी पीते हैं। इसके अलावे पानी का हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं वो मैंने यहाँ पे लिख रखा है। तो पानी का इस्तेमाल हम बाथिंग के लिए करते हैं, बेदिंग या बाथिंग कहिए, तो हम नहाने के लिए पानी का इस्तेमाल करते हैं, खाना पकाने के लिए पानी का इस्तेमाल करते हैं, कुकिंग, और सफाई करने के लिए हम पानी का इस्तेमाल करते हैं, क्लीनिंग। ये सफाई बहुत तरह की हो सकती है, हमारे कपड़ों की सफाई हो सकती है, हमारे शरीर की सफाई हो सकती है, शावर लेना हो सकता है, लॉन्ड्री हो सकता है। तो इन कुछ बेसिक कामों में हम पानी का इस्तेमाल करते हैं, साफ पानी का इन कुछ बेसिक कामों में इस्तेमाल करते हैं। तो ये हो गया आपका माइंड मैप कि साफ पानी का हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। एक्टिविटी 18.1, तो ये जो माइंड मैप है हमने इस एक्टिविटी के अंदर बनाई है। यहाँ पे क्या लिखा है देखिए, we have given one example of use of clean water. यहाँ पे इन्होंने एक एग्जाम्पल ड्रिंकिंग दे रखा था, you can add many more. आप इन बाथिंग, कुकिंग या क्लीनिंग इसके अलावे भी और पानी का कहाँ कहाँ इस्तेमाल है लिख सकते हैं अगर चाहें तो। यहाँ पे तीन बॉक्स थे इसलिए मैंने यहाँ पे तीन लिख रखे हैं। आइए अब आगे देखते हैं। Clean water that is fit for use is unfortunately not available to all. साफ पानी जो इस्तेमाल के लिए अच्छा है, फिट फॉर यूज़ है, वो दुर्भाग्यवश अनफॉर्चुनेटली सभी के पास उपलब्ध नहीं है। बहुत लोगों को साफ पानी नहीं मिल पाता। It has been reported that more than 1 billion of people have no access to safe drinking water. तो ऐसा रिपोर्ट किया गया है, ऐसे एक रिपोर्ट में बताया गया है कि एक बिलियन से ज़्यादा लोगों के पास जो सुरक्षित पीने का पानी है, ऐसा पानी जिसको पीकर वे बीमार नहीं पड़ेंगे, सेफ टू ड्रिंक है, ऐसा वाटर जो ड्रिंकिंग वाटर है जिसे हम पी सकते हैं, पीने लायक पानी एक बिलियन से ज़्यादा लोगों के पास उपलब्ध नहीं है, अवेलेबल नहीं है। एक बिलियन होता कितना है, एक बिलियन में कितने ज़ीरो होंगे? तो आइए देखें एक बिलियन में कितने ज़ीरो होंगे। यहाँ पे लेफ्ट में मैंने लिख रखा है, यहाँ पे आप काउंट कीजिएगा, ones tens hundred thousand ten thousand hundred thousand million ten million hundred million and one billion. यानी वन बिलियन में वन के ऊपर नाइन ज़ीरोज होंगे, है ना, यानी कुल नंबर ऑफ डिजिट्स टेन हो गए यहाँ पे। तो इतनी बड़ी एक संख्या है लोगों की जिनके पास साफ सुरक्षित पीने का पानी अवेलेबल ही नहीं है, उपलब्ध ही नहीं है। This accounts for a large number of water related diseases and even deaths. तो ये जो इतने सारे लोगों के पास साफ पीने का पानी नहीं है, इससे बहुत सारे पानी से रिलेटेड बीमारियां होती हैं और बहुत सारी मौतें भी होती हैं इन लोगों की जिनके पास साफ पीने का पानी नहीं है। People, even children, walk for several kilometers to collect clean water as you read in chapter 16. Chapter 16 में हमने देखा कि कैसे लोग और बच्चे बहुत दूर तक, काफ़ी किलोमीटर्स तक चलते हैं, वॉक करते हैं साफ पानी इकट्ठा करने के लिए, साफ पानी लाने के लिए। Is it not a serious matter for human dignity? क्या यह एक सीरियस मैटर नहीं है आदमी के सम्मान के लिए, आदमी के डिग्निटी के लिए? तो बिल्कुल, अगर पानी के लिए किसी को किलोमीटर्स तक जाना पड़ रहा है, एक नहीं बहुत सारे सेवरल किलोमीटर्स तक अगर ट्रैवल करके, वॉक करके पानी लाना पड़ रहा है, तो ये काफ़ी एक सीरियस मैटर है। You have studied in chapter 16 about the increasing scarcity of fresh water due to population growth, pollution, industrial development, mismanagement and other factors. Chapter 16 में हमने देखा कि किस तरह पानी की कमी होती जा रही है, जो फ्रेश वाटर है उसकी स्कैरसिटी होती जा रही है। स्कैरसिटी का मतलब कमी। तो हमने chapter 16 में पढ़ा है कि किस तरह पानी की जो फ्रेश वाटर है उसकी कमी होती जा रही है।
और कमी क्यों होती जा रही है? क्योंकि हमारा पॉपुलेशन बढ़ रहा है, हमारी जनसंख्या बढ़ रही है। हमारे देश की जनसंख्या हो या पूरे दुनिया की जनसंख्या हो, जो लोगों की संख्या है वो बढ़ रही है। अब जितने सारे लोग होंगे उतने सारे लोगों को पानी चाहिए होगा, ज़्यादा लोग होंगे ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी। तो जब ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी तो पानी की कमी होती जाएगी, क्योंकि जो पानी है, जो फ्रेश वाटर है हमारे पास, वो लिमिटेड है, वो फिक्स्ड है, है ना, वो बढ़ नहीं रहा, वो जितना था उतना है, उसे हम दिन पर दिन गंदा करते जा रहे हैं। और साथ में लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है, जो लोग उस फ्रेश वाटर को इस्तेमाल करना चाहते हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। अब जब ज़्यादा लोग फ्रेश वाटर का डिमांड करेंगे और फ्रेश वाटर लिमिटेड होगा तो फ्रेश वाटर की कमी, स्कैरसिटी होगी, ये तो ऑब्वियस है, है कि नहीं। तो फ्रेश वाटर की कमी, स्कैरसिटी के क्या-क्या कारण हैं उसे ध्यान में रखिए। पहला कारण है पॉपुलेशन ग्रोथ, लोगों की बढ़ती जनसंख्या। दूसरा है पॉल्यूशन, पानी का गंदा होना। और तीसरा है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, जो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ बन रही हैं, कारखाने बन रहे हैं, वे किस तरह पानी को गंदा कर रहे हैं? तो वे पानी में, जैसे कि जो फ्रेश वाटर बॉडीज़ हैं, जैसे नदियां हैं, तो नदियों में वे जो इंडस्ट्री का वेस्ट है, जो केमिकल वेस्ट है, उसे नदियों में बहा देते हैं, जिससे हमारा एक फ्रेश वाटर का जो सोर्स था, जो नदी साफ पानी का स्रोत था, वो नदी अब गंदी हो गई। तो ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़, कारखाने बनाए जा रहे हैं, ये भी पानी को गंदा करने में भरपूर योगदान दे रहे हैं। और दूसरा है मिसमैनेजमेंट। मिसमैनेजमेंट मतलब पानी का, फ्रेश वाटर का ढंग से मैनेजमेंट नहीं हो रहा है, ढंग से उसे स्टोर नहीं किया जा रहा है। जैसे कि अब बारिश का पानी है, तो पहली बारिश को छोड़कर या फिर पहले कुछ बारिशों को छोड़कर जहाँ पे एसिड रेन की संभावना होती है, बाद के जो बारिश का पानी है वो जनरली स्टोर करके रीयूज़ करने लायक होता है, जिसे हम रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। तो उसे किया जा सकता है, लेकिन बहुत जगह पे उसे नहीं किया जा रहा है, है ना। तो ये एक मिसमैनेजमेंट का एग्जाम्पल हुआ कि फ्रेश वाटर जिसे हम स्टोर करके रख सकते थे, उसे वाइजली उसे मैनेज कर सकते थे, वहाँ हमने नहीं किया, इसलिए पानी का मिसमैनेजमेंट हो रहा है। तो ये भी पानी की कमी में एक कारण है कि पानी की कमी क्यों हो रही है, पानी की कमी को बढ़ाने का ये सब कारण है, इसे ध्यान रखिए। Realising the urgency of the situation, on the World Water Day on 22nd March 2005, the General Assembly of the United Nations proclaimed the period of 2005 to 2015 as the International Decade for Action on Water for Life. तो ये जो सिचुएशन है, कौन सा सिचुएशन? पानी की कमी का सिचुएशन है। इसकी अर्जेंसी को ध्यान में रखते हुए, इसकी अर्जेंसी को रियलाइज़ करते हुए, महसूस करते हुए, अर्जेंसी का मतलब ज़रूरी, बहुत ज़्यादा आवश्यकता है ना, जिसे कहते हैं ना बहुत अर्जेंट काम है, वही अर्जेंट वाला ये अर्जेंसी है। तो जो पानी की कमी है उसकी अर्जेंसी को महसूस करते हुए, रियलाइज़ करते हुए ट्वेंटी सेकेंड मार्च ऑफ 2005 को, ट्वेंटी सेकेंड मार्च को वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है। ये आपसे पूछा जा सकता है एमसीक्यू या फिर कुछ ऐसे टाइप्स में कि वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है, तो वर्ल्ड वाटर डे ट्वेंटी सेकेंड मार्च को मनाया जाता है। और इसी वर्ल्ड वाटर डे के दिन पर यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने 2005 में ये एक जो पीरियड है 2005 से लेकर 2015 तक का जो पीरियड है उसे international decade for action on water for life. International decade, decade का मतलब 10 साल का पीरियड, उसे डिकेड कहते हैं। तो international decade for action on water for life ये चीज प्रोक्लेम करी यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने। प्रोक्लेम का क्या मतलब होता है? प्रोक्लेम का मतलब होता है घोषणा करना। मतलब कि 22 मार्च 2005 को यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली ने इस वाले पीरियड को international decade for action on water for life ऐसा कह के घोषित किया, ऐसा कह के प्रोक्लेम किया। All efforts made during this decade aim to reduce by half the number of people who do not have access to safe drinking water. तो इस दशक के दौरान, दशक मतलब 10 साल के पीरियड को दशक कहते हैं, उसी को इंग्लिश में डिकेड कहते हैं। तो इस डिकेड में पानी को सेव करने के या उन लोगों तक पानी को पहुंचाने के जो भी उपाय किए गए, जो भी एफर्ट्स, जो भी प्रयास किए गए, उसने ये जो हमारा नंबर था 1 बिलियन पीपल का जिनके पास साफ पीने का पानी अवेलेबल नहीं था, इस नंबर को हाफ कर दिया है। मतलब अब 1 बिलियन ऐसे पीपल नहीं हैं, केवल हाफ बिलियन ऐसे पीपल हैं जिनके पास पीने का पानी नहीं है। ऐसा कैसे हो सका? ऐसा यूनाइटेड नेशंस के एफर्ट के कारण हो सका, ज़्यादातर लोगों के पास साफ पीने का पानी पहुंच सका। There has been perceptible progress in the direction of the aim, but still there is a lot to achieve. Perceptible का मतलब होता है दिखाई देने वाला, जो सामने दिखाई देता है। तो इस पहल के बाद, यूनाइटेड नेशंस के इन एफर्ट्स के बाद, हमें जो फ्रेश वाटर अवेलेबिलिटी का प्रॉब्लम है उस दिशा में, उस डायरेक्शन में कुछ प्रोग्रेस दिखाई दिया है, लेकिन अभी बहुत संभावना है इम्प्रूव करने की, अभी हमें बहुत कुछ अचीव करना बाकी है। क्लीनिंग ऑफ वाटर, पानी को कैसे साफ करें। पानी में बहुत सारी गंदगी है, कहाँ कहाँ से गंदगी आ रही है ये हमने जान लिया। तो अब इस गंदगी को कैसे साफ करें, पानी में जो गंदगी चली गई है उसे कैसे निकालें। Cleaning of water is a process of removing pollutants before it enters a water body और is reused. तो पानी का साफ करना एक प्रोसेस है जिसमें हम पानी में मिली गंदगी को, पॉल्यूटेंट्स को बाहर निकाल लेते हैं इससे पहले कि वो किसी वाटर बॉडी में, जैसे कि नदी में, तालाब में, समंदर में एंटर करे, या फिर हम उस पानी को यूज़ करें, रीयूज़ करें, दोबारा से इस्तेमाल करें। इससे पहले हम उस पानी में मिली हुई जो पॉल्यूटेंट्स हैं, जो गंदगी है, उसे बाहर निकाल लेते हैं। इस प्रोसेस को हम क्लीनिंग ऑफ वाटर कहते हैं, पानी का साफ करना कहते हैं। इन शॉर्ट, पानी से गंदगी निकालने वाले प्रोसेस को हम पानी का साफ करना कहते हैं, क्लीनिंग ऑफ वाटर कहते हैं। This process of waste water treatment is commonly known as sewage treatment. तो पानी के साफ करने के इस प्रोसेस को, पानी के इस ट्रीटमेंट को, ट्रीटमेंट मतलब जनरली तो ट्रीटमेंट का मतलब उपचार होता है, जैसे डॉक्टर के पास हम जाते हैं और डॉक्टर हमें दवाई देता है या फिर डॉक्टर हमारा इलाज करता है, उसे ट्रीटमेंट कहते हैं। हम अगर बीमार हो गए हैं तो डॉक्टर हमें इलाज करेगा और हमें ठीक कर देगा, है ना। तो डॉक्टर, हम कहते हैं कि डॉक्टर हमें ट्रीटमेंट दे रहा है, ट्रीट कर रहा है हमें डॉक्टर। तो उसी तरह पानी जो ख़राब हो गया है उसे हम ट्रीट करेंगे, साफ करेंगे, पानी का, ख़राब पानी का ट्रीटमेंट करेंगे तो वो पानी साफ हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को, पानी के साफ करने के प्रोसेस को हम सीवेज ट्रीटमेंट कहते हैं। सीवेज, गंदे पानी को सीवेज कहते हैं। It takes place in several stages. ये जो सीवेज ट्रीटमेंट है ये बहुत सारे स्टेजेस में होता है। स्टेजेस में होता है का मतलब बहुत सारे स्टेप्स में होता है। जैसे कि मान लेते हैं कि पानी को साफ करने के पांच स्टेप्स होंगे, तो पहला स्टेप पहला स्टेज हुआ, दूसरा स्टेप दूसरा स्टेज हुआ। तो इस तरह से ये जो सीवेज का ट्रीटमेंट है वो बहुत सारे स्टेजेस में होता है, बहुत सारे स्टेप्स में होता है। तो पानी के ट्रीटमेंट के बारे में जानने से पहले हम ये जानें कि सीवेज होता क्या है। What is sewage? Sewage का मतलब आमतौर पर नालियों में बहता हुआ गंदा पानी, उसी को सीवेज कहते हैं। इसकी डेफिनेशन क्या है वो देखिए। अगर आपसे कोई पूछे कि what is sewage, तो आप बताएं कि sewage is waste water released by homes, industries, hospitals, offices and other users. तो जो गंदा पानी हमारे घरों से, हमारी इंडस्ट्रीज से, हॉस्पिटल से, ऑफिसेस से या और भी दूसरे जगहों से जो खराब गंदा पानी रिलीज किया जाता है, निकलता है, उसी को हम सीवेज कहते हैं। It also includes rain water that has run down the street during a storm और हेवी रेन। तो इस सीवेज में वो बारिश का पानी जो रास्तों से बहकर आया है, जिनमें मिट्टी मिली हुई है, गंदगी मिली हुई है, वो बारिश का पानी, बारिश का गंदा पानी भी शामिल है इस सीवेज में। The water that washes off roads and rooftops carries harmful substances with it. बारिश का वो पानी जो सड़कों से बहकर आया है या फिर हमारे छतों से बहकर आया है, वो हार्मफुल सब्सटेंसेस कैरी करते हैं। वॉशेस ऑफ का मतलब होता है पानी के द्वारा बहाकर ले जाया जाना। तो वह रेन वाटर जो कि रोड से या रूफ टॉप से बहकर आया है, वो अपने साथ बहुत सारी खराब हार्मफुल सब्सटेंसेस लाता है, कैरी करता है। Sewage is a liquid waste. Sewage एक तरह का वेस्ट है और ये कैसा वेस्ट है? ये लिक्विड फॉर्म में होता है, पानी मिला हुआ होता है इसमें। Most of it is water. इस सीवेज में ज़्यादातर तो पानी ही होता है, which has dissolved and suspended impurities. और इस पानी में मिली होती है बहुत सारी गंदगी और बहुत सारे जो इम्प्योरिटीज़ हैं, जो वेस्ट है, वो सस्पेंडेड भी होते हैं, लटके हुए भी होते हैं। तो ऐसा पानी जिसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ मिली हैं और बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ सस्पेंडेड हैं, लटकी हुई हैं, ऐसे पानी को हम वेस्ट वाटर कहेंगे या सीवेज कहेंगे। आगे है एक्टिविटी 18.2, आइए इसे देखें। Locate an open drain near your home. अपने घर के पास एक खुली नाली खोजिए, लोकेट कीजिए। ये आपके घर के पास हो सकती है, स्कूल के पास हो सकती है या फिर रोड के बगल में हो सकती है। And inspect water flowing through it. और इस खुली नाली में जो पानी बह रहा है उसे देखिए, उसे ऑब्जर्व कीजिए, इंस्पेक्ट कीजिए। Record colour, odour and any other observation. तो इस नाली के पानी का क्या रंग है, क्या महक है इसकी, इसके अलावे भी अगर आपका कुछ ऑब्जर्वेशन हो तो उसे रिकॉर्ड कीजिए, नोट कीजिए। Discuss with your friends and your teacher and fill up the following table 18.1। इन चीज़ों को आप अपने दोस्तों या अपने टीचर से डिस्कस कीजिए और फिर भरिए ये टेबल 18.1। तो नीचे है ये टेबल 18.1, कॉन्टामिनेंट सर्वे। कॉन्टामिनेंट का मतलब गंदगी होता है। तो जो नाली में पानी बह रहा है उनमें कौन-कौन सी गंदगी है उसके बारे में है ये टेबल, ये सर्वे। आइए देखें इसे। तो पहले नंबर पे है सलेज वाटर। सलेज वाटर वैसा वाटर जो हमारे किचन से निकलता है, जो हमारे सिंक्स से होकर बहता है। पॉइंट ऑफ ओरिजिन, तो ये जो सलेज वाटर है वो कहाँ से निकलता है, तो वो किचन से निकलता है। इसमें कौन-कौन से कॉन्टामिनेंट्स, कौन-कौन सी गंदगी होती है, तो इनमें लैथर हो सकता है, जो साबुन वाला झाग है वो हो सकता है, क्योंकि हम बर्तन को साफ करने के लिए बर्तन धोने का साबुन इस्तेमाल करते हैं। साथ में इसमें चूँकि किचन में बहुत सारा ऑयल यूज़ होता है तो इसमें जो पानी निकलेगा हमारे किचन से उसमें बहुत सारा ऑयल हो सकता है, साथ में बहुत सारी गंदगी भी हो सकती है, है ना। दूसरे नंबर पे है फाउल वेस्ट। फाउल का मतलब होता है गंदा स्मेल। तो ऐसा वेस्ट जो महक रहा हो तो वो कहाँ से निकलेगा? तो वो हमारे टॉयलेट से निकलेगा। और उसमें क्या कॉन्टामिनेंट्स होंगे, कौन सी गंदगी होगी? तो ह्यूमन वेस्ट होगा उसमें, ह्यूमन एक्सक्रीटा होगा, आदमी की पॉटी होगी, तो ये गंदगी होगा महक रहे वेस्ट में। दूसरा है ट्रेड वेस्ट। व्यापार से, इंडस्ट्रीज से जो वेस्ट निकलता है वो ट्रेड वेस्ट कहलाएगा। तो वो निकलेगा कहाँ से? इंडस्ट्रीज से निकलेगा या फिर किसी कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन से निकलेगा जहाँ कुछ बन रहा हो, कुछ प्रोड्यूस हो रहा हो, कारखाने हो, तो उन जगह से निकलेगा ट्रेड वेस्ट। और इस तरह के जो ट्रेड वेस्ट हैं उसमें बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स हो सकते हैं, जिन केमिकल्स का इस्तेमाल उस फैक्ट्री में बन रही चीज़ों को बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता होगा, वैसे हार्मफुल, वैसे नुकसानदेह केमिकल्स हो सकते हैं उस ट्रेड वेस्ट में। तो ये हमने फिल कर लिया अपना टेबल 18.1। अब आगे देखते हैं। We know that sewage is a complex mixture containing suspended solids, organic and inorganic impurities, nutrients, saprophytes and disease causing bacteria and other microbes. हम जानते हैं कि जो सीवेज है, जो गंदा पानी है, जो नालियों में बहता है, वो एक कॉम्प्लेक्स मिक्सचर है। कॉम्प्लेक्स मिक्सचर का क्या मतलब है? ऐसा मिक्सचर जिसमें बहुत सारी चीज़ें मिली हुई हों, वैसा मिक्सचर एक कॉम्प्लेक्स मिक्सचर कहलाता है। तो हम जानते हैं कि जो सीवेज है, जो वेस्ट वाटर है, जो नालियों में बहता है, उसमें बहुत सारी चीज़ें मिली हुई होती हैं। उसमें कुछ जो सॉलिड सब्सटेंसेस हैं वो लटके हुए भी होते हैं, बह रहे होते हैं साथ में पानी के। इसके अलावे उसमें ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ हो सकती हैं। ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ क्या हैं? तो ऑर्गेनिक का मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से जो इम्प्योरिटी आती है वो ऑर्गेनिक हुई, जैसे कि वेजिटेबल वेस्ट हो गया या फिर कुक्ड फूड हो गया, तो ये सारे ऑर्गेनिक वेस्ट हुए। और वैसा वेस्ट जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से नहीं आता वो इनऑर्गेनिक वेस्ट कहलाएगा या इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ कहलाएगी। तो इन इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा सीवेज के अंदर? तो ये इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ हो जाएंगी हमारा जो डिटर्जेंट का लैथर है या फिर जो अलग-अलग केमिकल्स हैं, वे सारे इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ हो जाएंगी। जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से इम्प्योरिटीज़ निकल रही हैं वो ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ हुई, जो नॉन लिविंग थिंग्स से इम्प्योरिटीज़ निकल रही हैं वो इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ हो गई। तो जो हमारा सीवेज है उसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों तरह की इम्प्योरिटीज़ पाई जाती हैं। साथ में चूंकि वेस्ट फूड भी बह रहा होता है नालियों में, तो इसमें न्यूट्रिएंट्स भी आ गया, साथ में सपरोफाइट्स। अब चूंकि बहुत सारी चीज़ें सड़ रही होती हैं नालियों में, तो जो सड़े गले चीज़ों पे पैदा होने वाले जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जिन्हें हम सेप्रोफाइट्स कहते हैं, वे भी मिलेंगे हमें नालियों में। साथ में जो बीमारी फैलाने वाले बैक्टीरिया हैं वो भी मिलेंगे, और इसके अलावे भी और बहुत सारे माइक्रोब्स जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो हमें देखने को मिलेंगे। These include the following, और इन चीज़ों में जो सीवेज के अंदर बह रहा होता है उनमें ये ये शामिल है। तो पहला है ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़। ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से इम्प्योरिटीज़ निकली है वो हमारी ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ हुई। तो पहला हुआ ह्यूमन फेसेस। फेसेस का मतलब एक्सक्रीटा, वेस्ट। तो जो आदमी की पॉटी हुई वो ऑर्गेनिक इम्प्योरिटी हुई। साथ में जो एनिमल का वेस्ट है, एनिमल ने जो भी वेस्ट निकाला है वो एनिमल का वेस्ट है, वो भी ऑर्गेनिक इम्प्योरिटी के अंदर हम रखेंगे। साथ में जो ऑयल है, ऑयल चूँकि प्लांट से आता है और किचन्स में जो हम वेस्ट वाटर बहा रहे हैं सिंक्स के थ्रू और वो नालियों में जा रहा है, उसमें ऑयल होगा, इसीलिए हम इसे ऑर्गेनिक इम्प्योरिटी वाले सेक्शन में रख रहे हैं। साथ में यूरिया, जो हम यूरिन पास करते हैं वो यूरिन में यूरिया होता है, तो ये यूरिया चूँकि लिविंग ऑर्गेनिज्म से निकल रहा है इसलिए हमने इसे ऑर्गेनिक इम्प्योरिटी वाले सेक्शन में रखा है। साथ में किसान अपने खेतों में पौधों के ऊपर पेस्टिसाइड्स, जो पेस्ट्स हैं, जो जर्म्स हैं, उन्हें मारने के लिए पेस्टिसाइड इस्तेमाल करते हैं। जो अनवांटेड प्लांट्स हैं उन्हें मारने के लिए या फिर उनको ग्रो नहीं होने देने के लिए जो फार्मर्स हैं वो हर्बिसाइड्स यूज़ करते हैं। हर्ब का मतलब छोटा पौधा, और जो अनवांटेड छोटे पौधे होते हैं फार्मर नहीं चाहता कि वे ग्रो हों उसके खेतों में, इसलिए वे हर्बिसाइड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ये पेस्टिसाइड और हर्बिसाइड जब बारिश होती है तो बारिश के पानी के साथ खेतों से बहकर नालों में पहुंचते हैं, नालियों में पहुंचते हैं और साथ में बहकर नदियों तक जाते हैं। तो ये भी शामिल होते हैं हमारे सीवेज में, हमारे वेस्ट वाटर में जो नालियों से होकर बहता है। साथ में फ्रूट और वेजिटेबल वेस्ट है, ये भी होता है हमारे सीवेज में जो वेस्ट वाटर हमारे नालियों में बह रहा है। इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ की अगर बात करें तो इसमें हैं बहुत सारे नाइट्रेट्स, बहुत सारे फॉस्फेट्स, मेटल्स, मतलब ये केमिकल्स हैं अलग-अलग तरह के जो कि इंडस्ट्रीज से निकले हैं मोस्ट प्रोबेबली। और ये जो फॉस्फेट है ये डिटर्जेंट्स में पाया जाता है। तो ये वो चीज़ें हैं जो लिविंग बींग्स से नहीं निकली हैं, इसीलिए इन्हें इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ में रखा है। साथ में है न्यूट्रिएंट्स, तो जो हम खाना वेस्ट करके बहा देते हैं नालियों में उसमें बहुत सारा न्यूट्रिएंट्स भी होता है, जैसे फास्फोरस, नाइट्रोजन, तो ये भी बह रहा होता है हमारे सीवेज में। साथ में बैक्टीरिया, तो बहुत तरह के bacteria such as Vibrio cholera, ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जो कोलेरा नामक बीमारी को कॉज करता है। दूसरे एक बैक्टीरिया का नाम है Salmonella paratyphi which causes typhoid. तो ये टाइफॉइड बीमारी पैदा करने वाले बैक्टीरिया, कोलेरा बीमारी पैदा करने वाले बैक्टीरिया, ये भी बह रहे होते हैं सीवेज के अंदर। Other microbes such as protozoans which cause dysentery. Dysentery बीमारी है, तो डिसेंट्री कॉज करने वाले, डिसेंट्री पैदा करने वाले जो प्रोटोजोआ हैं, जो प्रोटोजोअन्स हैं, वो भी इस वेस्ट वाटर में, इस सीवेज में बह रहे होते हैं। 18.3 water freshens up an eventful journey. तो इस सेक्शन में हम जानेंगे कि पानी किस तरह से फ्रेश होता है, किस तरह से साफ होता है, और ये जो प्रक्रिया है, ये जो जर्नी है, ये जो रास्ता है, वो काफ़ी इवेंटफुल है, काफ़ी एक्साइटिंग है। इसमें बहुत सारे स्टेप्स हैं, स्टेजेस हैं, बहुत मज़ा आने वाला है। तो आइए देखें इसे। In a home और a public building generally one set of pipes bring clean water and another set of pipes takes away waste water. आमतौर पर हमारे घरों में या फिर जो पब्लिक बिल्डिंग्स हैं, जैसे कि हमारा स्कूल हो गया जहाँ बहुत सारे लोग आते हैं, या फिर कोई गवर्नमेंट ऑफिस है, वहाँ पे दो तरह के पाइप्स होते हैं। एक पाइप वो होता है जो साफ पानी हमारे घरों तक या फिर इन बिल्डिंग्स तक लेकर आता है, और दूसरे सेट ऑफ पाइप्स होते हैं जो कि जो खराब पानी है, जो वेस्ट वाटर है, उसको लेकर जाता है। Imagine that we could see through the ground. सोचिए कि अगर हम जो ज़मीन है उसके आर पार देख पाते, then we would see a network of big and small pipes called sewers forming the sewerage. अगर हम ज़मीन के आर पार देख पाते तो हमें दिखाई देते बहुत सारे बड़े और छोटे पाइप्स और इन पाइप्स का नेटवर्क जिन्हें हम सीवर कहते हैं। और ये जो सीवर का नेटवर्क है, बहुत सारे जो सीवर के पाइप्स हैं, ये मिलकर एक नेटवर्क बनाते हैं जिसे हम सीवरेज कहते हैं। तीन वर्ड हैं, एक है सीवर्स, दूसरा है सीवरेज और तीसरा है सीवेज। इसका मतलब समझिए, इन तीनों में अंतर समझिए। सीवर वो पाइप है जो कि वेस्ट वाटर कैरी कर रहा है, pipe carrying waste water. Sewerage इन पाइप्स का नेटवर्क है, इन पाइप्स का सिस्टम है। बहुत सारे सीवर मिलकर सीवरेज बनाते हैं, सीवर सिस्टम और रिमूविंग ऑफ सीवेज। तो ये जो सीवर्स हैं ये मिलकर सीवरेज बनाते हैं। सीवर सिस्टम को सीवरेज कहते हैं, सीवेज के निकाले जाने को भी सीवरेज कहते हैं। और एक है सीवेज। सीवेज का मतलब है वेस्ट, जो गंदगी है, जो गंदा पानी है, जो बह रहा है, वो सीवेज हुआ। ये सीवरेज क्या है इसके बारे में कि it is like a transport system that carries sewage from point of being produced to the point of disposal, that is treatment plant. तो ये जो सीवरेज है जो सीवर का नेटवर्क है, सीवर क्या है, बहुत सारे पाइप्स का सिस्टम है, और ये जो इन पाइप्स का नेटवर्क है, जो सीवरेज है, वो एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम की तरह काम करता है, जो कि ये जो गंदगी है, सीवेज जो कि वेस्ट है, इसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। कहाँ से कहाँ ले जाता है? तो उस पॉइंट पे जहाँ पे गंदगी प्रोड्यूस हुई, हमारे घरों में मान लेते हैं, जहाँ से हमारे सिंक्स से गंदगी या फिर गंदा पानी प्रोड्यूस हुआ, वहाँ से लेकर इसे डिस्पोजल तक ले जाता है, वैसी जगह जहाँ पे इस पानी का ट्रीटमेंट होगा। ऐसा प्लांट है जहाँ पे पानी का ट्रीटमेंट होता है, wastewater treatment होता है, उस जगह तक ले जाएगा। ये जो पाइप्स का सिस्टम है, इसी सिस्टम को हम सीवरेज कहेंगे। ये सीवर, सीवरेज और सीवेज, ये तीन शब्द आप ध्यान में रखिएगा। Manholes are located at every 50 meter to 60 meter in the sewerage. तो ये जो पाइप्स का सिस्टम है, इसमें आदमी के घुसने लायक छेद होते हैं, जिन्हें हम मैनहोल कहते हैं। ये मैनहोल क्यों होते हैं सीवरेज में? आपने देखा होगा रोड साइड में भी जो नाले होते हैं उसमें आदमियों को घुसने लायक एक गोला छेद होता है जिसके ऊपर ढक्कन रखा होता है, जिससे कभी-कभी म्युनिसिपैलिटी के लोग उसे उठाकर उसके अंदर जाकर सफाई करते हैं। उसे ही हम मैनहोल्स कह रहे हैं। ये सीवरेज की सफाई के लिए होते हैं और ये जो मैनहोल्स हैं वे 50 से 60 मीटर की दूरी पर बनाए गए होते हैं। At the junction of two or more sewers and at the points where there is a change in direction. जहाँ कहीं भी ये पाइपलाइन मुड़ रही होती है या फिर जहाँ दो पाइपलाइंस मिल रही होती हैं वेस्ट वाटर की, ऐसे जगहों पे ये जो मैनहोल्स हैं बनाए जाते हैं, या फिर जहाँ भी इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा होता है तो ऐसे पॉइंट्स पे मैनहोल्स बनाए जाते हैं, ताकि अगर गंदगी यहाँ पे फंसे तो इसकी सफाई करी जा सके। जो सफाई कर्मचारी हैं, जो सफाई कर्मी हैं, वो इसके अंदर जाकर इसकी सफाई करते हैं। तो मैनहोल्स का बस इतना ही पर्पस है। ये 50 से 60 मीटर की दूरी पर बनाए जाते हैं, जहाँ कहीं भी मुड़ रहा होता है ये पाइपलाइन वहाँ बनाए जाते हैं, या फिर जहाँ दो पाइपलाइंस जुड़ रहे होते हैं वहाँ बनाए जाते हैं। आगे है activity 18.3, study the sewage route in your home और स्कूल और बिल्डिंग, do the following. आपके घर में या फिर आपके स्कूल या बिल्डिंग में कहाँ से ये जो वेस्ट वाटर है, ये जो सीवेज का पाइपलाइन है, कहाँ से होकर गुजरता है, उसे समझने की कोशिश कीजिए, उसे ऑब्जर्व कीजिए, स्टडी कीजिए। Make a line diagram of the sewage route. तो एक पेपर पर आपकी बिल्डिंग में कहाँ से होकर वेस्ट वाटर गुजरता है उसका एक डायग्राम बनाइए, किस तरह से इसका स्ट्रक्चर है, कहाँ से निकलता है और फिर किधर को जाता है, उसका एक लाइन डायग्राम आप बनाइए। वॉक डाउन द स्ट्रीट और survey the campus to find the number of manholes. सड़क पर चलकर या फिर अगर आपके स्कूल का कैंपस है तो उसके अंदर ही घूमकर आप ऑब्जर्व कीजिए कि कितने मैनहोल्स बनाए गए हैं, मैनहोल्स का क्या नंबर आपने फाइंड आउट किया। If possible observe open drain and record which living organisms are found in and around it. अगर आपको एक खुली नाली दिखाई देती है तो उसे ऑब्जर्व कीजिए, उसे देखने की कोशिश कीजिए और पता कीजिए कि कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म, कौन से जीवित जीव जंतु उस जो ओपन ड्रेन है, जो खुली नाली है, उसमें पाए जा रहे हैं, या फिर उसके आसपास कौन से दूसरे ऑर्गेनिज्म आपको मिल रहे हैं। In case you do not have a sewerage system, अगर आपके आसपास ये जो वेस्ट वाटर के रिमूवल का जो पाइप वाला सिस्टम है, जो सीवरेज सिस्टम है, जो नाली का सिस्टम है, वो अगर नहीं है अगर आपकी लोकेलिटी में, then find out how sewage is being disposed of. Then पता कीजिए कि ये जो गंदा पानी है, ये जो गंदगी जो घरों से निकल रही है, वो कैसे डिस्पोज करी जा रही है, कैसे लोग उसे डंप कर रहे हैं, लोग कहाँ फेंक रहे हैं उस गंदे पानी को या फिर कहाँ बहा रहे हैं उस गंदे पानी को, ये नोटिस करने की कोशिश कीजिए। आगे है treatment of polluted water. Perform the following activity. It will help you understand the process that take place at the wastewater treatment plant. तो नीचे ये जो एक्टिविटी दी हुई है 18.4, इसे करके हम ये जानेंगे कि एक wastewater treatment plant में जहाँ पे वेस्ट वाटर को, ख़राब पानी को ट्रीट करके उसे फिर से अच्छा बनाया जाता है, एक ऐसे प्लांट में क्या-क्या होता है, कौन से स्टेप्स फॉलो होते हैं, क्या प्रोसेस है उसका, इसे हम समझेंगे अपनी इस एक्टिविटी 18.4 से। तो आइए इसे देखें। Divide yourself into groups to perform the activity. आप अगर क्लास में हैं तो अपने क्लास में ग्रुप्स में बट जाइए। इस एक्टिविटी को करने के लिए छोटे-छोटे ग्रुप्स बना लीजिए बच्चों के, स्टूडेंट्स के। Record observations at each stage. तो यहाँ हम जितने भी स्टेज देखने वाले हैं, इन सभी स्टेज पे क्या हो रहा है इसे ऑब्जर्व करने की कोशिश कीजिए। तो पहला स्टेप यहाँ पे है कि fill a glass jar three by four full of water. एक ग्लास जार को, जो शीशे का जार हो, उसे हमें तीन चौथाई पानी से भर लेना है। तीन चौथाई मतलब 75% है ना, ऊपर से 25% हम खाली छोड़ देंगे और तीन चौथाई पानी लगभग यहाँ तक हम भर लेंगे। Add some dirty organic matter such as grass pieces और orange peels, a small amount of detergent and a few drops of ink or any color. इस हम अपने ग्लास बीकर में, जिसमें हमने यहाँ तक पानी भरा है, इसमें अब कुछ गंदी चीज़ें, कुछ इम्प्योरिटीज़ ये हम डालने वाले हैं, और वो क्या-क्या हैं, तो कुछ घास के टुकड़े आप डाल सकते हैं, नारंगी के छिलके डाल सकते हैं, थोड़ा डिटर्जेंट डाल सकते हैं, सर्फ डाल सकते हैं, and a few drops of ink और एनी कलर। किसी रंग के कुछ बूंद या इंक के कुछ बूंद हम अपने इस बीकर वाले, इस जार वाले पानी में डालेंगे। तो ये हुआ हमारा पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या है, cap the jar, shake it well and let the mixture stand in the sun for 2 days. तो ये जो पानी वाला जार है हमारा, इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे और इसे ढक्कन बंद करके हम सनलाइट में 2 दिनों तक रखेंगे। After 2 days shake the mixture and pour a small sample into test tube. 2 दिनों के बाद इस मिक्सचर को अच्छे से शेक करके हिलाकर इस सैंपल को, इस वाटर को एक टेस्ट ट्यूब में हम कलेक्ट करेंगे। Label this test tube before treatment और सैंपल 1। इस टेस्ट ट्यूब पे हम एक लेबल लगाएंगे जिसमें लिखा होगा कि ये जो सैंपल है वो ट्रीटमेंट से पहले का सैंपल है, ये हमारा पहला सैंपल है। How does it smell, तो इसे स्मेल करके भी देखिए कि ये कैसा महक रहा है। अगला स्टेप है use an aerator from an aquarium to bubble air through the sample in the glass jar. Aerator क्या होता है? एयरेटर एक डिवाइस है जो एक्वेरियम में लगा होता है। एक्वेरियम वो ग्लास का स्ट्रक्चर जो लोगों के घरों पर होता है जिसमें मछलियाँ होती हैं, उसके बॉटम में आपने देखा होगा एक डिवाइस होता है जिससे बुलबुले लगातार निकल रहे होते हैं। वही एयरेटर डिवाइस है। एयर को फ्लो करता है ये डिवाइस, इसीलिए इसको एयरेटर कहते हैं। तो एक्वेरियम का एक एयरेटर लेकर हम इस अपने ग्लास जार में रखेंगे और इससे जो बुलबुले निकलते हैं उसे हम पानी के थ्रू, जो हमारा सैंपल हमने कलेक्ट किया है ग्लास जार में, उसके थ्रू एयर बबल्स को फ्लो करवाएंगे एक एयरेटर के through. Allow several hours of aeration. तो ये जो एयरेटर रख के बुलबुले पास करवाने वाला स्टेप है ये हम कुछ घंटों तक करेंगे। Leave the aerator attached overnight. इसे आप रात भर लगा भी छोड़ सकते हैं। If you do not have an aerator use a mechanical stirrer और अ मिक्सर। अगर आपके पास एयरेटर नहीं हो तो आप हाथ से भी इसे हिला सकते हैं। मैकेनिकल स्टीयरर का मतलब एक डंडे से, एक लकड़ी से इसे स्टिर कर सकते हैं, इसे मिला सकते हैं। You have to stir it several times. हमें इसे बहुत बार स्टिर करने की, बहुत बार मिलाने की इसे ज़रूरत पड़ेगी। The next day when aeration is complete, pour another sample into a second test tube, label it as after aeration sample 2।
तो अगले दिन जब एयरेशन कंप्लीट हो जाएगा तब हम एक बार और दूसरा सैंपल लेंगे एक दूसरे टेस्ट ट्यूब में और इसे लेबल करेंगे हम आफ्टर एयरेशन। ये हमारा दूसरा सैंपल होगा। पहला सैंपल हमने सबसे पहले यहाँ पे लिया था। अब अगला स्टेप है fold a piece of filter paper to form a cone. एक फिल्टर पेपर को लेकर हम कुछ इस तरह फोल्ड करेंगे कि वो एक कोन का शेप बनाए। Wet the paper with tap water and then insert the cone in a funnel. इस फिल्टर पेपर को हम पानी से भिगो लेंगे और इसे एक फनल में, ऐसा एक फनल है, इसमें अपने फिल्टर पेपर को यहाँ पे फिट करेंगे। Mount the funnel on a support as you have learned in class 6। इस फनल को एक सपोर्ट के ऊपर माउंट कर देंगे, जैसा कि यहाँ पे इन्होंने एक बीकर का सपोर्ट लिया है। आप चाहें तो एक स्टैंड पर भी माउंट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें इस फनल को माउंट कर देना है एक सपोर्ट के ऊपर। Place layers of sand, fine gravel and finally medium gravel in the funnel. इस फनल में, ये जो फनल है यहाँ पे, हमें एक लेयर सैंड का रखना है, उसके ऊपर थोड़े बड़े पत्थर होंगे, सैंड से थोड़े बड़े, और उसके ऊपर और थोड़े बड़े पत्थर होंगे, और इस तरह से हमें यहाँ तीन लेयर्स बनाने हैं। ग्रावेल का मतलब कंकड़ पत्थर, छोटे कंकड़ पत्थर, और मीडियम ग्रावेल का मतलब छोटे वालों से थोड़े बड़े कंकड़ पत्थर। तो इस तरह से हमें तीन लेयर्स बनाने हैं अपने फनल में। पहला सैंड का होगा, दूसरा छोटे पत्थरों का होगा, और उसके सबसे ऊपर छोटे वालों से थोड़े बड़े पत्थरों का होगा, जैसा कि यहाँ फिगर 18.2 में दिखाया गया है। ये तीन लेयर्स, पहला सैंड का, दूसरा फाइन ग्रावेल का, और उसके ऊपर मीडियम ग्रावेल्स का। तो ये हमें वाटर को, जो डर्टी वाटर हमने क्रिएट करा है, उसे फिल्टर करने में हेल्प करेगा। An actual filtration plant does not use filter paper, but the sand filter is several meters deep. एक जो एक्चुअल फिल्ट्रेशन प्लांट है जो वाटर को फिल्टर करता है, डर्टी वाटर को फिल्टर करता है, वो फिल्टर पेपर का यूज़ नहीं करता, लेकिन ये जो सैंड वाला लेयर हमने बनाया है अपने फनल के अंदर, ये सैंड वाला लेयर एक फिल्ट्रेशन प्लांट में बहुत गहरा होता है, कई मीटर्स तक गहरा हो सकता है ये, यानी कई मीटर्स का लेयर वो बना के रखते हैं सैंड का, फाइन ग्रेवल का, मीडियम ग्रेवल का, और उसके थ्रू वाटर को पास कराते हैं जिससे वाटर फिल्टर होता है। अगला स्टेप है हमारा pour the remaining aerated liquid through the filter into the beakers. तो ये जो हमने अभी स्ट्रक्चर बनाया, इसमें जो बचा हुआ गंदा पानी था जिसे हमने एयरेट कराया था ओवरनाइट, उसे इसमें पोर करेंगे और फिर इस फिल्टर पेपर और इस सैंड, फाइन ग्रेवल और मीडियम ग्रेवल के लेयर से ये वाटर पास करेगा और इस बीकर में यहाँ पे हमें साफ पानी मिलना शुरू होगा। Do not allow the liquid to spill over the filter. अब जब ये आप पानी डाल रहे हो तो ध्यान रखें कि पानी डालते वक्त ये स्पिल नहीं करे, इधर बगल से बाहर नहीं गिरे, नहीं तो ये गंदा पानी साफ पानी में आकर मिक्स हो जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखें। If the filtered liquid is not clear, filter it a few times till you get clear water. अगर ये जो पानी आप फिल्टर करके निकालेंगे यहाँ पे, अगर ये पानी आपको साफ दिखाई नहीं देता है तो आप इसे दोबारे से फिल्टर कर सकते हैं जब तक आपको ये साफ दिखाई नहीं दे तब तक। Pour a sample of filtered water into a third test tube labeled filtered sample 3। तो अब तक हमने दो टेस्ट ट्यूब में दो सैंपल्स लिए। पहला सैंपल हमने सबसे पहले जब हमने इम्प्यूरिटीज़ ऐड करी उसके बाद ही ले लिया था, जिसे हमें फर्स्ट सैंपल कहा। दूसरा सैंपल जब हमने एयरेशन किया, जब ओवरनाइट जो हमारा सैंपल हमने क्रिएट किया था ग्लास जार में, वहाँ से हमने सेकंड सैंपल लिया था एयरेशन के बाद। और तीसरा ये जो फिल्ट्रेशन का सेटअप हमने तैयार किया है, इस फिल्ट्रेशन के पूरे हो जाने के बाद हम एक सैंपल लेंगे इस पानी से जो यहाँ बीकर में इकट्ठा होगा और उसे हम सैंपल 3 कहेंगे और ये सैंपल 3 फिल्टर्ड होगा, इसे हम फिल्टर्ड करके लिखेंगे, मार्क करेंगे उस टेस्ट ट्यूब के ऊपर। तो ये तीन सैंपल्स हमने लिए। Pour another sample of filtered water into a fourth test tube. एक चौथे टेस्ट ट्यूब में भी हम इस फिल्टर्ड वाटर का सैंपल लेंगे। Add a small piece of a chlorine tablet, और चौथे टेस्ट ट्यूब में हम एक क्लोरीन का टैबलेट डालेंगे। Label the test tube chlorinated sample 4, और ये जो चौथा टेस्ट ट्यूब में हमने सैंपल लिया है इसे हम लेबल करेंगे क्लोरीनेटेड सैंपल 4 कह के। Observe carefully the samples in all the test tubes, do not taste, just smell them. ये जो चार सैंपल हमारे चार टेस्ट ट्यूब्स में कलेक्टेड हैं, जिसे हमने अलग-अलग लेबल कर रखा है, उन्हें आप टेस्ट करने की कोशिश ना करें, चखने की कोशिश ना करें, उन्हें केवल स्मेल करके देखें। Now answer the following question, और अपने ऑब्जर्वेशन के आधार पर अब इन क्वेश्चंस का आंसर करने का ट्राई करें। सो, पहला क्वेश्चन है कि what changes did you observe in the appearance of the liquid after aeration. तो सबसे पहले जो गंदा पानी हमने बनाया और उसके बाद हमने ओवरनाइट उससे एयर पास किया, एयरेशन किया, तो एयरेशन के बाद उसमें क्या चेंज हुआ? Did aeration change the odour? Odour मतलब गंध, महक। तो क्या एयर पास करने से पानी का गंध चला गया? तो हाँ, एयरेशन करने से पानी का बहुत सारा स्मेल चला जाएगा, बहुत सारा ओडोर चला जाएगा। What was removed by the sand filter? तो हमने ये जो ऊपर सैंड फिल्टर तैयार कर रखा है, इससे क्या निकला, इस गंदे पानी से क्या निकला? तो आपको याद होगा हमने पानी में ऐड किए थे ऑरेंज पील्स, डिटर्जेंट्स। तो ये जो सॉलिड वेस्ट्स थे, डिटर्जेंट तो खैर मिक्स हो जाएगा, लेकिन ऑरेंज पील्स हो गए या फिर और भी जो सॉलिड पार्टिकल्स, जो डर्ट प्रेजेंट होगा हमारे वाटर में, ग्रास लीव्स जो थे, वो सारे फिल्टर हो जाएंगे इस सैंड फिल्टर से। और यहाँ जो फाइन सैंड है वो और भी बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ को फिल्टर कर देगा। तो सैंड फिल्टर ने क्या क्या रिमूव किया? ऑरेंज पील्स रिमूव कर दिए होंगे, जो ग्रास पीसेस हमने डाले वो रिमूव कर दिए होंगे, साथ में डिटर्जेंट के पार्टिकल्स रिमूव कर दिए होंगे। तो ये चीज़ें सैंड फिल्टर से रिमूव हो गई होंगी। अगला क्वेश्चन है, did chlorine remove the colour? तो हाँ, क्लोरीन हमें कलर वाटर का रिमूव करने में हेल्प करेगा। कलर जो हमने मिक्स किया था शुरू शुरू में वो क्लोरीन का टैबलेट डालने के बाद बहुत हद तक रिमूव हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि did chlorine have an odour? क्या क्लोरीन के पास कोई अपना महक है? तो हाँ, क्लोरीन का एक अपना महक होगा। Was it worse than the waste water? क्या इसका महक वेस्ट वाटर से भी खराब था? तो नहीं, इसका महक वेस्ट वाटर से खराब नहीं होगा। तो ये आप अपने ऑब्जर्वेशन के आधार पर लिख सकते हैं। अगला सेक्शन है 18.4 wastewater treatment plant. तो एक प्लांट में जहाँ पे वेस्ट वाटर को साफ किया जाता है, वेस्ट वाटर को ट्रीट करके अच्छा बनाया जाता है वापस से, वहाँ पे क्या कुछ होता है उसके बारे में है सेक्शन। आइए देखते हैं। Treatment of waste water involves physical, chemical and biological processes which remove physical, chemical and biological matter that contaminates the water. एक वेस्ट वाटर प्लांट में क्या क्या चीज़ें रिमूव होती हैं तो वो है फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल मैटर। तो इन सभी मैटर को रिमूव करने के लिए अलग अलग प्रोसेस इन्वॉल्व है। फिजिकल मैटर फिजिकल प्रोसेस से रिमूव होगा, केमिकल मैटर केमिकल प्रोसेस से रिमूव होगा और बायोलॉजिकल मैटर बायोलॉजिकल प्रोसेस से रिमूव होगा। मतलब जिस तरह का मैटर है उसको वेस्ट वाटर से रिमूव करने के टेक्निक को उसका प्रोसेस के नाम से उसे बुला रहे हैं। जैसे कि वेस्ट वाटर से फिजिकल मैटर हम रिमूव कर रहे हैं तो उसे कह रहे हैं कि physical process of removing waste from waste water. अगर हम केमिकल सब्सटेंसेस को वेस्ट वाटर से रिमूव कर रहे हैं तो उसे कह रहे हैं कि process of removing chemical matter from waste water. Similarly अगर हम बायोलॉजिकल मैटर को रिमूव कर रहे हैं वेस्ट वाटर से तो उसे कह रहे हैं कि process of removing biological matter from waste water. तो ये जितने भी मैटर्स हैं फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल, ये सारे साफ पानी में मिलके पानी को कॉन्टामिनेट करते हैं, गंदा करते हैं, खराब करते हैं। तो क्या-क्या प्रोसेस है एक wastewater treatment plant में, किन स्टेजेस से जो वेस्ट वाटर है वो गुजरता है, उसके बारे में पहला पॉइंट है waste water is passed through bar screens. ये बार स्क्रीन्स क्या होते हैं? तो यहाँ कहीं से वेस्ट वाटर आएगा और ये लोहे की बार्स लगी हुई हैं, छड़ें लगी हुई हैं और इनके बीच में बहुत कम, बहुत थोड़ा सा गैप है जिसके थ्रू जो सॉलिड वेस्ट्स होंगे वो यहाँ पे अटक जाएंगे और जो पानी होगा वो ईजिली इसके थ्रू पास कर जाएगा। तो वेस्ट वाटर को इन बार्स के ऊपर से पास कराया जाता है, फ्लो कराया जाता है। Large objects like rags, sticks, cans, plastic packets, napkins, are removed. तो इससे जो सॉलिड वेस्ट है जैसे कि रैग्स, कपड़े के टुकड़े, चीथड़े, वो यहाँ पे अटक जाएंगे, फिल्टर हो जाएंगे। साथ में जो लकड़ी के टुकड़े हैं या फिर कैंस हैं, बॉटल्स हैं, वो सभी यहाँ पे अटक जाएंगे। प्लास्टिक के पैकेट्स, नैपकिन्स, ये सभी यहाँ पे फंस जाएंगे और पानी यहाँ से पास हो जाएगा। तो ये सॉलिड वेस्ट को फिल्टर करने का ये तरीका है हमारा पहला स्टेप। दूसरा स्टेप है water then goes to a grit and sand removal tank. Grit छोटे पत्थरों को कहते हैं। तो यहाँ से सॉलिड वेस्ट को फिल्टर करने के बाद वाटर हमारा दूसरे स्टेज में पहुँचता है जहाँ पे ग्रिट छोटे पत्थर और बहुत जो सूक्ष्म, बहुत जो छोटे सैंड हैं उसे रिमूव किया जाता है। The speed of the incoming waste water is decreased to allow sand, grit and pebbles to settle down. तो यहाँ से जो पानी बह के अंदर गया इसके स्पीड को स्लो किया जाता है, धीमा किया जाता है, इसे रोका जाता है ताकि पानी में जो भी छोटे पत्थर के टुकड़े हैं, सैंड है, पेबल्स है, ये सभी नीचे को बैठ जाए, सेटल हो जाए, नीचे जाके जम जाए, जैसा कि यहाँ फिगर 18.4 में दिखाया गया है। Grit and sand removal tank, ये टैंक है जहाँ पे वाटर को कुछ देर तक स्टोर करके रखते हैं ताकि जो कंकड़ पत्थर है वो नीचे जाकर बैठ जाए। तीसरा है water is then allowed to settle in a large tank which is sloped towards the middle. इस पानी से जहाँ पे सैंड और पेबल्स निकाल लिए गए हैं, इसे फिर एक लार्ज टैंक में लेकर जाया जाता है जो कि अंदर की तरफ स्लोप्ड होता है। मतलब कि कुछ इस तरह का टैंक है और इसमें पानी इस तरह से यहाँ भरा हुआ है, वो अंदर की तरफ, मिडिल की तरफ स्लोप्ड होगा टैंक। उसमें हम इस वाले पानी को लेकर जाएंगे। Solids like faeces settle at the bottom and are removed with a scraper. तो ऐसे एक बड़े टैंक में जो कि अंदर की तरफ स्लोप्ड है, वेस्ट वाटर को स्टोर करने से क्या होगा, जो सॉलिड वेस्ट है जैसे कि ह्यूमन वेस्ट या एनिमल वेस्ट, वो नीचे को सेटल डाउन होगा और बहकर यहाँ पे बॉटम में जमा होगा। मतलब यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है और यहाँ पे कुछ जमा हो रहा है, और इसे बाद में मैनुअली स्क्रेप करके, खुरच के, फावड़े से हम निकाल सकते हैं। This is the sludge. और इस सॉलिड वेस्ट को यहाँ से भी निकालने के बाद ये जो वाटर बच जाता है इसे स्लज कहते हैं। स्लज का मतलब होता है गंदा गाढ़ा पानी, इसे कीचड़ भी कह सकते हैं। A skimmer removes the floatable solids like oil and grease. Skimmer का मतलब है जो ऊपर ऊपर से जो वेस्ट है उसे यहाँ से छान कर निकाल लेता है। स्किम करना मतलब किसी लिक्विड के ऊपर जो तैर रही चीज़ें हैं उसे फिल्टर आउट करके निकाल लेना, उसे स्किमिंग कहते हैं। तो जो स्किमर है, जो पर्सन इन वेस्ट को ऊपर से निकालेगा, वो ऊपर तैर रही चीज़ों को, जो ऊपर तैर रहे सॉलिड्स हैं या फिर ऑयल या ग्रीस का लेयर जमा हो गया है, उसे स्किम करके उसे ऊपर ही ऊपर से निकाल देता है। Water so cleared is called clarified water. तो ऊपर से स्किमिंग हो जाने के बाद यहाँ जो वाटर बच जाता है उसे हम क्लेरिफाइड वाटर कह रहे हैं। The sludge is transferred to a separate tank where it is decomposed by the anaerobic bacteria. तो स्किमिंग हो जाने के बाद यहाँ पे अब जो पानी बचा है उसे एक दूसरे टैंक में ट्रांसफ़र किया जाता है जहाँ पे एनारोबिक बैक्टीरिया इस पूरे वाटर को डिकम्पोज करेगा। यहाँ पे जो भी सॉलिड्स हैं, जो भी मिले हुए इम्प्योरिटीज़ हैं, उन्हें डिकम्पोज कराया जाता है एनारोबिक बैक्टीरिया के द्वारा। The biogas produced in the process can be used as fuel और can be used to produce electricity. तो जब एक दूसरे टैंक में इस वाटर को ट्रांसफ़र करके इसमें बैक्टीरिया जब डिकम्पोज करेगा इसमें मिले हुए वेस्ट्स को, तब यहाँ पे गैस प्रोड्यूस होता है, बायोगैस। और इस बायोगैस का इस्तेमाल हम बिजली पैदा करने के लिए या फिर इसे ईंधन के रूप में, इसे फ्यूल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला प्रोसेस है air is pumped into the clarified water to help anaerobic bacteria to grow. तो टैंक में जब हमने वाटर को ट्रांसफ़र किया तो उससे एयर पास करते हैं इस तरह से। ये एयरेटर है, ये बड़े स्केल का एयरेटर है जहाँ से वेस्ट वाटर में एयर को पास कराया जा रहा है। इस एयर को पास कराने से इसमें एनारोबिक बैक्टीरिया ग्रो करता है। Bacteria consume human waste, food waste, soaps and other unwanted matter still remaining in the clarified water. जब एनारोबिक बैक्टीरिया इस पानी में ग्रो करेगा तो वो एनारोबिक बैक्टीरिया ह्यूमन वेस्ट को, फूड वेस्ट को, साबुन का कुछ अंश अगर रह गया है तो उसे, या फिर और भी जो दूसरे अनचाहे अनवांटेड चीज़ें हैं इस वाटर में, उसे कंज्यूम करेगा, उसे खाएगा, उसे डिकम्पोज करेगा, उसे ख़त्म करेगा और हमारे पानी को, ये जो वेस्ट वाटर है, ट्रीटेड वेस्ट वाटर है, क्लैरिफाइड वाटर है, उसे और साफ करेगा। आगे है, after several hours the suspended microbes settle at the bottom of the tank as activated sludge. तो बहुत देर तक, बहुत घंटों के बाद ये जो एयरेशन के कारण बैक्टीरिया सस्पेंडेड था इस पूरे वाटर में, बहुत घंटों के बाद वो नीचे को बैठ जाता है हमारे इस एक्टिवेटेड स्लज में। एक्टिवेटेड स्लज मतलब ये जो पानी था, क्लेरिफाइड वाटर था, जो स्लज था, इसमें हमने जब एयर पास किया, बैक्टीरिया इसमें ग्रो कर गया, एनारोबिक बैक्टीरिया, तो उस स्टेज पे इस पूरी चीज़ को हम एक्टिवेटेड स्लज कह रहे थे। पहले ये केवल स्लज था, गंदा गाढ़ा पानी था, अब चूंकि बैक्टीरिया इसमें ग्रो कर गया है और वो गंदगी को डिकम्पोज कर रहा है, उसे कंज्यूम कर रहा है, तो इस चीज़ को एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं। इस एक्टिवेटेड स्लज में जो माइक्रोब्स हैं वो धीरे-धीरे कुछ घंटों के बाद नीचे जाकर सेटल डाउन हो जाएंगे, बैठ जाएंगे। The water is then removed from the top, और उसके बाद जो साफ पानी है वो ऊपर से निकाल लिया जाएगा। The activated sludge is about 97% water. तो जो एक्टिवेटेड स्लज है जिसमें बैक्टीरिया पैदा हो चुका है, एरेशन हो चुका है, उसमें 97% वाटर होता है, प्योर वाटर, और केवल 3% इम्प्योरिटीज़ होती हैं। The water is removed by sand drying beds और मशीन्स। तो नीचे जो ये गंदगी बैठ गई है नेक्स्ट वाले टैंक में, उसे फिर एक सैंड बेड पे सुखाया जाता है या फिर मशीन्स की मदद से सुखाया जाता है, क्योंकि अभी जब नीचे ये जो माइक्रोब्स थे वो सेटल डाउन हो गए थे, उसके बाद हमने ऊपर से पानी निकाल लिया था, रिमूव कर लिया था, तो नीचे जो बचा वो सॉलिड बचा है ना। उस सॉलिड को अभी सैंड बेड्स पे या मशीन की मदद से सुखाया जाता है, ड्राई किया जाता है, और उससे जो बचा हुआ पानी था वो निकाल लिया जाता है। Dried sludge is used as manure, returning organic matter and nutrients to the soil. तो ये जो सूखा हुआ स्लज है उसे एक मैन्योर की तरह, खाद की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है, और जब इसे मिट्टी में वापस डाला जाता है तो जो ऑर्गेनिक मैटर है वो सॉइल में वापस चला जाता है और वो न्यूट्रिएंट का काम करता है, मिट्टी को वापस से उपजाऊ बनाता है। The treated water has a very low level of organic material and suspended matter. तो वाटर जो फाइनली हमें मिला ट्रीटमेंट के बाद, उसमें बहुत कम ऑर्गेनिक मटेरियल होगा या फिर बहुत कम चीज़ें उसके अंदर लटकी होंगी, बहुत कम चीज़ें उसमें मिली होंगी, वो बहुत हद तक साफ पानी होगा। It is discharged into a sea, उसे या तो समंदर में या फिर एक नदी में बहा दिया जाता है या फिर उसे खुले में छोड़ भी दिया जाता है जाकि वो धीरे-धीरे ग्राउंड वाटर में सिप कर जाए, धीरे-धीरे ज़मीन उसे सोख ले। Nature cleans it up further, ताकि नेचर जो है वो वापस से उसे साफ कर सके। Sometimes it may be necessary to disinfect water with chemicals like chlorine or ozone before releasing it into distribution system. कभी-कभी ये जो फाइनल पानी हमें मिला उसे क्लोरीन या फिर ओजोन से भी ट्रीट करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये अभी तक बहुत साफ़ नहीं हुआ होता है। जो भी इंडस्ट्री से निकला हुआ वेस्ट है जिसमें बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, वे इन सभी प्रोसेस के बाद भी बचे रह जाते हैं। पानी अब भी इतना साफ़ नहीं होता कि नदियों में या फिर समंदर में उसे बहाया जा सके या फिर ग्राउंड वाटर में सोक होने के लिए छोड़ा जा सके, तो उसे और ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है जिसे हम क्लोरिनेशन से या फिर ओजोन से ट्रीट करते हैं पहले और फिर बाद में उसे इन वाटर बॉडीज़ में बहाया जाता है। अगला सेक्शन है बिकम एन एक्टिव सिटीजन। एक एक्टिव सिटीजन बनिए। तो एक्टिव सिटीजन कैसे बनेंगे ये जानते हैं यहाँ इस सेक्शन में। Waste generation is a natural part of human activity. हम जो भी काम करते हैं उसमें गंदगी जनरेट होती है, पैदा होती है, ये एक नेचुरल बात है, ये एक आम बात है, ये अपने आप होता है। But we can limit the type of waste and quantity of waste produced. लेकिन जो भी वेस्ट, जो भी गंदगी हम पैदा करते हैं उसे हम लिमिट कर सकते हैं, उसके अमाउंट को कम कर सकते हैं। हम कितने तरह के वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, कितना वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम इन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। Often we have been repelled by offensive smell. अक्सर जब कुछ बदबूदार चीज़ हम देखते हैं तो हम उससे दूर भागते हैं। The sight of an open drain is disgusting. एक अगर खुली नाली है तो उसे देखकर हमें ख़राब लगता है, वो गंदा महकता है, उससे हम दूर भागते हैं। The situation worsens in rainy season when the drains start overflowing. बारिश के मौसम में जब ये नाले भर जाते हैं और इनका पानी सड़क पर आ जाता है तो जो सिचुएशन है वो और भी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। We have to wade through the mud pools on the roads. Wade through का मतलब है कीचड़ वाले पानी से बड़ी मुश्किल से पार करना। तो बारिश के मौसम में जब नाले का पानी सड़क पर आ जाता है तो हमें सड़क पार करने में बड़ी कठिनाई होती है। Most unhygienic and unnecessary conditions prevail. तो इस समय बहुत ही अस्वास्थ्यकर, अनहाइजेनिक, अनहाइजेनिक का मतलब जो बीमारी पैदा करे, जो साफ सुथरा ना हो, तो ऐसा एक सिचुएशन होता है और बहुत गंदा सिचुएशन होता है। Flies, mosquitoes and other insects breed in it. इसमें बहुत तरह के मच्छर, कीड़े मकोड़े ये सारे पैदा होते हैं। You can be an enlightened citizen and approach the municipality और द ग्राम पंचायत। इस बारे में आप एक प्रबुद्ध नागरिक बन सकते हैं। इनलाइटेड का मतलब जो ज्ञानी है, जिसके पास नॉलेज है, जो जानता है, तो आप एक ऐसे नागरिक बन सकते हैं और आप अपने म्यूनिसिपैलिटी को या फिर ग्राम पंचायत को इस बारे में अप्रोच कर सकते हैं और उन्हें इंसिस्ट कर सकते हैं, insist that the open drains be covered. और ग्राम पंचायत या म्यूनिसिपैलिटी को इंसिस्ट ये कर सकते हैं कि जो खुली नालियां हैं उन्हें कवर किया जाए, उन्हें ढका जाए। If the sewage of any particular house makes the neighborhood dirty, you should request them to be more considerate about others' health. अगर किसी घर का वेस्ट, किसी घर का सीवेज, वेस्ट वाटर अगर नेबरहुड को, आसपास के इलाके को गंदा कर रहा है तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वो दूसरों के हेल्थ का भी ख्याल रखें और इतनी गंदगी ना पैदा करें। अगला सेक्शन है 18.5 बेटर हाउस कीपिंग प्रैक्टिसेस। कैसे हम अपने घरों से कम गंदगी पैदा कर सकते हैं, उसी के बारे में है ये सेक्शन। आइए इसे देखते हैं। One of the ways to minimize or eliminate waste and pollutants at their source is to see what you are releasing down the drain. Waste को मिनिमाइज़ करने का या फिर ख़त्म करने का एक तरीका ये है कि आप ध्यान दें कि आप ड्रेन में, नाली में क्या बहा रहे हैं, क्या रिलीज़ कर रहे हैं। पहला पॉइंट है cooking oil and fats should not be thrown down the drain. जो कुकिंग ऑयल है, खाना बनाने के लिए जो ऑयल यूज़ होता है, या फिर जो फैट कंटेनिंग सब्सटेंसेस हैं जैसे कि मिल्क हो गया, घी हो गया, इन्हें नाली में नहीं बहाया जाना चाहिए, इन्हें ड्रेन में थ्रो नहीं करना चाहिए। They can harden and block the pipes. ये जो नाली की पाइप्स हैं उसे कड़ा करके उसे जाम कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। In an open drain the fats clog the soil pores, reducing its effectiveness in filtering water. एक ओपन ड्रेन में, एक खुली नाली में ये जो फैट्स हैं ये मिट्टी के पोर्स को, छेदों को जाम कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, जिससे पानी की जो फिल्टरिंग हो पाती इन मिट्टी से वो कम हो जाती है, उसका इफ़ेक्टिवनेस कम हो जाता है और पानी मिट्टी के अंदर कम प्रवेश कर पाता है, कम एंटर कर पाता है। Throw oil and fats in a dustbin. तो जो भी ऑयल और फैटी वेस्ट्स हैं आपके, उसे डस्टबिन में फेंकना चाहिए, उसे हमें इस तरह सिंक में बहाना नहीं चाहिए। आप देखेंगे इस इमेज में यहाँ पे क्रॉस का सिंबल है कि ये करना गलत है, इन ऑयल या फैटी वेस्ट्स को हमें डस्टबिन में इस तरह से डंप करना है। अगला पॉइंट है chemicals like paints, solvents, insecticides, motor oils, medicines may kill microbes that help purify water. तो ये जितने केमिकल्स हैं जैसे कि पेंट, मिले हुए सॉल्वेंट्स, इंसेक्टिसाइड्स कीड़ों को मारने वाली दवा, इंजन ऑयल, मोटर ऑयल या फिर दवाइयाँ, ये उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को, उन माइक्रोब्स को मार डालते हैं जो कि पानी को साफ़ करने में मदद करने वाले थे। तो हमें ये चीज़ें पानी में नहीं फेंकनी चाहिए। So do not throw them down the drain. इन्हें हम नाली में नहीं बहाएं तो बेहतर होगा। अगला पॉइंट है used solid food remains, soft toys, cotton, sanitary towels etcetera should be thrown in the dustbin. तो चाय की पत्ती, सॉलिड फूड जो कि ठोस खाना है, लिक्विड फूड नहीं है, सॉलिड है, उनके बचे हुए part, soft toys, cotton, towels, इन सभी को अगर हमें डिस्पोज करना है तो हम डस्टबिन में इन्हें डिस्पोज करेंगे। These wastes choke the drain. तो अगर ऐसी चीज़ों को हम नाली में बहाने का ट्राई करेंगे तो ये नाली को जाम कर देंगे, चोक कर देंगे। They do not allow free flow of oxygen. ये ऑक्सीजन के फ्री फ्लो को, ऑक्सीजन के बहाव को रोकते हैं। This hampers the degradation process. Oxygen नहीं अवेलेबल होता है तो जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वेस्ट वाटर में इन फूड मटेरियल्स को या फिर दूसरे वेस्ट्स को डिग्रेड या डिकम्पोज करने का काम करते हैं, वे सर्वाइव नहीं कर पाते ऑक्सीजन का फ्लो बंद हो जाने के बाद। इससे जो डिकम्पोजिशन का प्रोसेस है, जो डिग्रेडेशन का प्रोसेस है, वो स्लो हो जाता है। इसीलिए हमें ये चीज़ें अपने ड्रेन में, नाली में बहानी नहीं चाहिए। अब आगे है section 18.6 sanitation and disease. Poor sanitation and contaminated drinking water is the cause of a large number of diseases. कम साफ सफाई और गंदा पीने का पानी बहुत सारी बीमारियों का कारण है। Let us look at our own country. A vast number of our people are still without sewerage facilities. अगर हम अपने ही देश में देखें तो बहुत सारे लोगों के पास अभी भी एक प्रॉपर सीवरेज फैसिलिटी, जो वेस्ट वाटर डिस्पोजल फैसिलिटी है, वो नहीं है लोगों के पास। Where do they relieve themselves? तो अब क्वेश्चन है कि वैसे लोग जिनके पास प्रॉपर सीवरेज फैसिलिटी नहीं है, प्रॉपर वेस्ट डिस्चार्ज की सुविधा नहीं है, वे लोग कहाँ खुद को हल्का करते हैं, खुद को कहाँ रिलीव करते हैं? रिलीव करना से मतलब यहाँ है कि कहाँ हल्का होते हैं, सुबह सुबह टॉयलेट कहाँ जाते हैं। A very large fraction of our people defecates in the open, on dry river beds, on railway tracks, near fields and many a time directly in water. तो ये लोग सुबह सुबह हल्का होने, डिफिकेट्स का मतलब मल त्याग, पॉटी करना, तो ये लोग सुबह सुबह या तो खुले में शौच करते हैं या फिर नदी के किनारे या फिर रेल की पटरियों पे या फिर खुले मैदान में या फिर सीधे पानी के किनारे ये लोग सुबह सुबह हल्का होने जाते हैं। Untreated human excreta is a health hazard. अब ये जो खुले में पड़ा हुआ ह्यूमन एक्सक्रीटा है, ह्यूमन वेस्ट है, ये बहुत बड़ा खतरा है हमारे हेल्थ के लिए, हैजार्ड है हमारे हेल्थ के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए ये बहुत बड़ा खतरा है। It may cause water pollution and soil pollution. और साथ में हेल्थ हजार्ड होने के अलावे ये वाटर को भी गंदा कर सकता है, वाटर पॉल्यूशन करता है और सॉइल को भी गंदा करता है, सॉइल पॉल्यूशन करता है। Both the surface water and ground water get polluted. इससे सरफेस वाटर जो धरती के ऊपर पानी प्रेजेंट है वो भी गंदा होता है और धरती के अंदर जो पानी प्रेजेंट है ग्राउंड वाटर वो भी गंदा हो जाता है। Ground water is a source of water for wells, tube wells, springs and many river as you learned in chapter 16. ये जो हमारा ग्राउंड वाटर है, धरती के अंदर जो प्रेजेंट पानी है, वो बहुत सारे कुओं के लिए, चापाकलों के लिए, झरनों के लिए और बहुत नदियों के लिए पानी का सोर्स होता है, जैसा कि हमने चैप्टर 16 में देखा है। Thus it becomes the most common route for water borne diseases. इसीलिए ये पानी से होने वाली बीमारियों का सबसे बड़ा कारण हो जाता है अगर हमारा ग्राउंड वाटर गंदा हो जाएगा तो। They include, ये जो पानी से होने वाली बीमारियां हैं उसमें कौन-कौन सी बीमारियां हैं, तो पहला है कोलेरा, बीमारी का नाम है, उसी तरह typhoid, polio, meningitis, hepatitis, dysentery. तो ये सब पानी से, गंदे पानी को पीने से होने वाली बीमारियां हैं और ये बीमारियां फैल जाएंगी अगर हमारा ग्राउंड वाटर गंदा हो गया और इस गंदे पानी को हम बिना साफ़ किए अगर पिएंगे तो इससे हमें ये सारी बीमारियां होंगी। अब आगे है section 18.7, alternate arrangement for sewage disposal. अगर हमारे पास प्रॉपर सीवरेज सिस्टम नहीं है तो और क्या अरेंजमेंट्स किए जा सकते हैं और क्या व्यवस्था की जा सकती है कि सीवेज का प्रॉपर डिस्पोजल हो सके। To improve sanitation, low cost onsite sewage disposal systems are being encouraged. Onsite sewage disposal system का मतलब ये है कि जहाँ से वेस्ट ओरिजिनेट हो रहा है, जहाँ से वेस्ट पैदा हो रहा है, वहीं पे वेस्ट के डिस्पोजल की व्यवस्था की जाए, वेस्ट को डिस्पोज करने की व्यवस्था की जाए। ऑनसाइट का मतलब जहाँ से वो पैदा हो रहा है वहीं पे। तो वेस्ट को कम करने के, सफाई सैनिटेशंस को इम्प्रूव करने के जो ऑन साइट सिस्टम है उनको इनकरेज किया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है, बढ़ावा दिया जा रहा है। Examples are septic tanks, chemical toilets, composting pits. तो ये जो on site sewage disposal systems के तीन एग्जाम्पल हुए आपके लिए। एक एग्जाम्पल है सेप्टिक टैंक, जो कि डायरेक्टली टॉयलेट से जुड़ा होता है और यहाँ से जो ह्यूमन वेस्ट है निकल के इस टैंक में जमा होता है और डिकम्पोज होता रहता है। ये एक कवर्ड बॉक्स की तरह है जो सीमेंटेड होता है, जिन्हें हम सेप्टिक टैंक्स कहते हैं। तो ये एक onsite sewage disposal system का एग्जाम्पल है। हो सकता है आपसे पूछा जाए कि ऑनसाइट सीवेज डिस्पोजल सिस्टम के तीन एग्जाम्पल दीजिए, तो ये आप दे सकते हैं कि पहला हो गया हमारा सेप्टिक टैंक्स, दूसरे हो गए केमिकल टॉयलेट्स, ऐसा टॉयलेट जिसमें केमिकल प्रोसेस से वेस्ट को ब्रेक डाउन किया जाता है, तो ये केमिकल टॉयलेट्स दूसरा एग्जाम्पल है on site sewage disposal system का। उसके बाद है कंपोस्टिंग पिट, जहाँ पे कंपोस्ट तैयार किया जाता है, वेस्ट को एक गड्ढे में डालकर इसे डिकम्पोज किया जाता है, उसे मैन्योर बनाया जाता है। तो ये भी एक on site sewage disposal system का एग्जाम्पल है। तो कुछ ये काम किए जा सकते हैं एक ऑल्टरनेट के तरह अगर हमारे पास प्रॉपर सीवरेज सिस्टम अवेलेबल नहीं है तो। Septic tanks are suitable for places where there are no sewerage system for hospitals, isolated buildings और a cluster of four five houses. तो ये जो सेप्टिक टैंक्स हैं ये हॉस्पिटल्स के लिए जहाँ पे सीवरेज सिस्टम नहीं है वहाँ बनाए जा सकते हैं, या फिर कोई अलग एक बिल्डिंग है उसके लिए एक सेप्टिक टैंक बनाया जा सकता है, या फिर चार पांच जो घर हैं वो मिलके एक बड़ा सा सेप्टिक टैंक बनाकर उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। Some organizations offer hygienic on-site human waste disposal technology. कुछ ऐसे भी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो आप जहाँ पे हैं वहाँ पे जाकर आपके लिए ह्यूमन वेस्ट डिस्पोजल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इसकी व्यवस्था कर देंगे, वो ये फैसिलिटी ऑफर करते हैं। कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। These toilets do not require scavenging. Scavenging का मतलब है कि ऐसे टॉयलेट्स जो ये केमिकल टॉयलेट्स हैं या जो सेप्टिक टैंक्स हैं उन्हें साफ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उन्हें एक जगह से दूसरे जगह ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। Excreta from the toilet seats flow through covered drains into a biogas plant. तो जो भी ह्यूमन वेस्ट निकलता है वो टॉयलेट सीट से होकर डायरेक्टली बायोगैस प्लांट में या सेप्टिक टैंक्स में पहुंच जाता है। The biogas produced is used as a source of energy. तो और यहाँ से जो बायोगैस प्रोड्यूस होगा उसे एक सोर्स ऑफ एनर्जी की तरह यूज़ किया जा सकता है। इसे किचन में खाना बनाने के लिए या फिर और भी दूसरे एनर्जी नीड्स को पूरा करने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला सेक्शन है 18.8, sanitation at public places. जो भी हमारे पब्लिक प्लेसेस हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, वैसी जगहों पे सैनिटेशन, साफ सफाई का किस तरह ध्यान रखा जाए उसके बारे में है section. In our country fairs are organised periodically. हमारे देश में जो मेले हैं या फिर जो समारोह है, जो सामूहिक मिलन है, वो होता रहता है। A large number of people participate in them. बहुत सारे लोग ऐसे फंक्शंस में, ऐसे मेलों में पार्टिसिपेट करते हैं, जाते हैं। In the same way railway stations, bus depots, airports, hospitals are very busy places. इन मेलों के अलावे जो रेलवे स्टेशन है या फिर बस स्टैंड है, बस डिपो है, एयरपोर्ट्स है, हॉस्पिटल्स हैं, यहाँ पे बहुत सारे लोग जाते हैं। Thousands of people visit them daily. यहाँ पे हजारों लोग रोज विजिट करते हैं। Large amount of waste is generated here. यहाँ पे बहुत सारा जो वेस्ट है वो जनरेट होता है, पैदा होता है। It must be disposed of properly, otherwise epidemics could break out. तो यहाँ जो वेस्ट पैदा होता है, जो बहुत सारे लोग जहाँ जाते हैं और वेस्ट करके आते हैं, उन वेस्ट को सही से डिस्पोज करना ज़रूरी है, नहीं तो महामारी एपिडेमिक फैल सकती है। The government has laid down certain standards of sanitation, but unfortunately they are not strictly enforced. हमारे सरकार ने क्या स्टैंडर्ड सफाई के होने चाहिए उसे बता रखा है, लेकिन दुर्भाग्यवश ये फॉलो नहीं किया जा रहा।
बहुत स्ट्रिक्टली इसका पालन नहीं हो रहा। However all of us can contribute in maintaining sanitation at public places. लेकिन जो पब्लिक प्लेसेस है जैसे कि bus stand, railway station, hospitals, इन जगह पे साफ सफाई बनाए रखने के लिए हम अपना योगदान दे सकते हैं। We should not scatter litter anywhere. Litter मतलब वेस्ट, कचरा, कूड़ा। हमें कहीं भी ये कूड़ा नहीं फेंकना चाहिए, कूड़ा नहीं फैलाना चाहिए। If there is no dustbin in sight, we should carry the litter home and throw it in the dustbin. मान लीजिए कि आप एक रेलवे स्टेशन पे हैं और आपने एक चॉकलेट खाई, तो चॉकलेट का जो रैपर है, अगर आपको कोई डस्टबिन दिखाई नहीं दे रहा है तो उसे ऐसे ही कहीं फेंक न दें। वो चॉकलेट का रैपर आप अपने साथ घर पे कैरी करके लाइए और आपके घर पे जो डस्टबिन है आप उसमें फेंक दीजिए। इससे पब्लिक प्लेसेस पे जो ये लिटर है, जो कूड़ा कचरा है, वो नहीं फैलेगा और इस तरह से हम एक एक्टिव एनलाइटेड सिटीजन बन सकते हैं। तो इस चैप्टर का हमारा क्या कंक्लूजन रहा, अब उसके बारे में। We all have we all have a role to play in keeping our environment clean and healthy. हम सभी का एक रोल है, हम सभी का एक दायित्व है अपने एनवायरनमेंट को, अपने आसपास की जगह को साफ सुथरा और हेल्दी बनाए रखने में। You must realize your responsibility in maintaining the water resource in a healthy state. आपकी क्या जिम्मेदारी है पानी को साफ रखने में, इसे आपको समझना चाहिए। Adopting good sanitation practices should be our way of life. साफ सफाई के अच्छे तरीकों को अपनाने का रास्ता हमें जीवन में चुनना चाहिए। As an agent of change, your individual initiative will make a great difference. अगर आप इस चीज़ का बीड़ा उठाएं, अगर आप इस चीज़ के लिए इनिशिएटिव लें, तो ये काफ़ी डिफरेंस पैदा करेगा, काफ़ी चेंज ला सकता है। Influence others with your energy, ideas and optimism. आप दूसरों को इस चीज़ के लिए प्रभावित भी कर सकते हैं अपनी शक्ति से, अपने विचारों से या फिर अपने पॉजिटिव सोच से, ताकि वे भी गंदगी कम फैलाएं, पब्लिक प्लेसेस पे कूड़े ना फेंकें और स्पेशली वाटर बॉडीज़ को क्लीन रखें और वेस्ट डिस्पोजल के जो स्टैंडर्ड्स हैं, कूड़े को प्रॉपरली डिस्पोज करें। A lot can be done if people work together. अगर सभी लोग साथ काम करें तो बहुत कुछ किया जा सकता है। There is a great power in collective action. साथ काम करने में एक बड़ी शक्ति होती है, बहुत बड़ा पावर होता है। महात्मा गांधी ने कहा था, Mahatma Gandhi said, no one need to wait for anyone else to adopt a humane and enlightened course of action. Humane मतलब मानवीय, मानवता के हिसाब से। तो महात्मा गांधी ने कहा कि किसी को किसी दूसरे आदमी के लिए इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं एक मानवीय कदम उठाने के लिए, एक मानवीय और एक प्रबुद्ध, एक एनलाइटेंड कदम उठाने के लिए किसी को किसी के इंतज़ार की ज़रूरत नहीं। अगर हमें लगता है कि कुछ सही है और किया जाना चाहिए तो उसे हम पहले खुद करके देख सकते हैं, खुद कर सकते हैं, लोग पीछे से फॉलो करेंगे। तो इसी पॉजिटिव नोट के साथ एंड होता है यह चैप्टर। मुझे उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।